क्या कर्म होते हैं, और ये हमारे भागी पर कैसे असर डालते हैं? चलिए इसे समझते हैं, कर्म मतलब काम. तो जब आप कहते हैं कर्म, आपका मतलब है काम. चार तरह के काम होते हैं, आप चार तरह के काम कर रहे हैं, अभी यहां बैठे हुए. आपका शरीर जो कर रहा है, शारेरिक काम आपके मन में कुछ चल रहा है, मानसिक काम आप में भाव आ जा रहे हैं, भावनात्मक काम आपकी उर्जाएं कुछ कर रहे हैं, उर्जा काम काम के ये चार आयाम होते रहते हैं आपकी जिन्दगी के हर पल चाहे आप जाग रहे हूँ या सो रहे हूँ, ये होते रहते हैं आज सुबह से लेकर, यानि जब से आप जागे हैं मैं उस वक्त की बात नहीं कर रहा जब आप सो रहते जिस पल से आपकी नींद खुली, तब से अब तक इन चार तरह के कामों के कितने प्रतिशत हिस्से के बारे में आप जागरूक्त है? ये सवाल है, आपको क्या लगता है कि कितने प्रतिशत हिस्से के प्रति आप जागरूक्त है? सुबह से लेकर अब तक इन चार कामों में, एक प्रतिशत से भी कम, है न? तो आपके 99 प्रतिशत से जादा कर्म, यानि काम, अचेतन है मान लीजे, मैं अंजाने में कुछ उठा कर उपर की तरफ फेकने लग जाओं और वो सामान आकर मेरे सिर पर ही गिरता रहे, तो मुझे लगेगा वो आस्मान से गिर रहे क्योंकि मुझे पता ही नहीं है कि मैंने वो सामान फेका है जब आपके 99 प्रतिशत या उससे भी जादा काम, अचेतन है तो आपको हमेशा लगेगा कि ये सब आपके साथ हो रहा है, है न? लोग हमेशा से जागरुक रहने के बाद क्यूं करते आएं? बस इसलिए कि अगर आप अपनी चेतनता को 2 प्रतिशत तक बढ़ा दें, तो अचानक आपको लगेगा आपका भाग्य आपके हाथ में है अगर आप अपने शरीर पर महारत हासिल कर लें, तो आपकी जिन्दगी और भाग्य का 15 से 20 प्रतिशत आपके हाथ में आ जाएगा अगर आप अपने मन पर महारत हासिल कर लें, तो आपकी जिन्दगी और भाग्य का 50 से 60 प्रतिशत कंट्रोल आपके हाथ में होगा अगर आप अपनी जीवन उर्जा पर महारत हासिल कर लें, तो सौ प्रतिशत जिन्दगी और भागय आपके हाथ में होगा अब आपके बुद्धी या आपके माइंड की बनावट खुद को कई तरह से वेक्ट करती है अंग्रेजी भाषा में सिर्फ एक शब्द माइंड में सबकुछ आ जाता है पर योग विज्ञान में हम माइंड को सोलह हिसों में देखते हैं मैं अभी-अभी सोलह की बात नहीं करूँगा, हम इसको चार टुकडों में बांट लेते हैं इन चार टुकडों को कहते हैं बुद्धी, अहंकार, मनस और चित बुद्धी का मतलब है तारकिक बुद्धी तर्क एक तेज चाकुए, ये जितना तेज हो उतना अच्छा है बुद्धी का तरीका ये है कि ये हर चीज़ को समझने के लिए उसके टुकडे करता है हर चीज में बस तर्क ही है, इसका मतलब है कि आपको वास्तव में जानने के लिए मुझे आपके दो टुकडे करने होंगे हां, तर्क सिर्फ इसी तरह किसी चीज़ को जान सकता है देखिए, अगर आप ये खूबसूरत फूल एक वग्यानी को दें, तो वो इसे तोड़ कर कई हिस्सों में बांट देगा और आपको इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें बताएगा बात बस इतनी है कि वो फूल का अनुभव उस रूप में नहीं कर पाएगा, जैसा वो है वो नहीं जान पाएगा जो एक मधुमखी जानती है पर उसे बहुत सी दूसरी बाते पता है क्योंकि तर्की यही प्रविर्ती है अगर आप किसी से प्यार करते हैं, तो क्या उसकी चीटपाड करेंगे? और मैं आपको बता दूँ, अभी हम सब वहीं जा रहे हैं हमारी शिक्षा पदती, हमारी संस्कृतियां, सब इंटेलेक्शुल बन रही हैं जब सब इंटेलेक्शुल बन जाएगा, तो आप हर चीज़ को तोड़ कर देखने लगेंगे और इसलिए, आज लोगों को रिष्टे निभाने में इतनी मुश्किले आ रही हैं क्योंकि अगर आप तोड़ कर किसी को देखेंगे, तो कोई भी सही नहीं लगेगा आप भी नहीं हाँ, अगर आप उनको खुद में शामिल करें, अपनाएं, तो आप उस व्यक्ति की खुबसूरती जान सकते हैं चीरफाड करके जाचें, तो सब बचसूरत दिखेंगे हाँ या ना तो अगला आयाम है, अहंकार अंकार का मतलब है आपकी पहचान, मैं जानता हूँ इसे जादा तर एहम या इगो कहते हैं, पर नहीं, यह आपकी पहचान है आपने अपनी जो भी पहचान बनाई है, आपका तर्क उसे सुरक्षित रखने के लिए पूरी कोशिश करेगा अगर आप में ये विचार मजबूत है कि मैं एक पुरुष हूँ, तो तर्क आपकी पुरुष प्रकृती को सुरक्षित रखने की कोशिश करेगा आप कहें मैं स्त्री हूँ, तो ये आपके स्त्री पहचान को बनाई रखने की कोशिश करेगा अगर मैं भारतिय हूँ तो उसकी सुरक्षा करेगा, आप कहें मैं अफ्रिकन हूँ तो वो उसकी सुरक्षा करेगा, आप अपनी जो पहचान बनाएं ये उसी के इर्दगिर्द काम करेगा, आपका तर्क उस पहचान को बनाए रखने की पूरी कोशिश करेगा, यानि आप अ उसी के इर्दगिर्द काम करेगा बुद्धी के अगले आयाम को कहते हैं मनस मनस का मतलब होता है यादों का विशाल भंडार यादों के आठ रूप होते हैं मैं उन सभी की बात नहीं करूँगा पर ये तो साफ है कि मनुष्य के विकास से जुड़ी यादें मौजूद है मतलब अगर आप आम खाते हैं तो वो आपके अंदर जाकर आपके शरीर का रूप लेता है अगर कोई गाए आम खा ले तो वो गाए के अंदर जाकर गाए का शरीर बन जाएगा ऐसा इसलिए क्योंकि आप में एक तरह की विकासिय याद है अगर ये याद गहरी ना होती तो अचानक आप आम खाते और एक दिन बंदर बन जाते ऐसा कभी नहीं हुआ क्योंकि आप में विकासिय याद बहुत गहरी होती है ये एक पल के लिए भी नहीं भटकती आप अपने मन में बहुत सी चीजें सोच सकते हैं पर आपकी विकासिय याद पूरी जिन्दगी में एक पल के लिए भी नहीं डग्मगाती आप कुत्टे का खाना खा लें तो कुत्टे नहीं बन जाएंगे है न? अगली है आपके वन्श की यादें हम जब भी याद कहते हैं तो हमें लगता है वो यहाँ है, नहीं आपके शरीर की हर कोशिका में आपके दिमाग में बसने लाएक याद से करोडों गुना जादा यादें मौजूद हैं आपको याद है आपके दादा के दादा के दादा कैसे दिखते थे, नहीं याद, पर उनकी नाक आपके चेहरे पर मौजूद है, वो मौजूद है, लाखों साल पहले आपके पूर्वज कैसे थे, ये आपके शरीर को आज भी याद है, है ना, आप आज एफरिका में रह रहे पर उससे याद भ्रमित नहीं हुई आपकी त्वचा का रंग भी नहीं बदला वो भी वैसा ही चला आ रहा है अगर आप यहां लाखों सालों तक इसी तरह रहते रहे तो भी इसको याद रहेगा आप कैसे हैं यही जेनेटिक मिमरी है तो सचेतन यादे होती हैं अवचेतन यादे और अचेतन यादे भी होती हैं यादों की कई परते होती हैं लेकिन यादों का एक विशाल भंडार है अगर याद और तारकिक बुद्धी एक दूसरे से अलग हो जाएं तो तर्क किसी काम का नहीं रहेगा आपका तर्क सिर्फ इसलिए स्मार्ट लगता है क्योंकि उसको लगातार आप में मौजूद यादों से मदद मिलती है इसलिए आजकल स्मार्ट होने का मतलब है जब आप अगली डिनर पार्टी में जाएं तो आपको क्या करना है आजकल सब यही कर रहे हैं वो इंटरनेट खोलेंगे और वे गूगल पर गैलक्सी जी 65 के बारे में पता लगा लेंगे इसके बारे में कोई डिटेल किसी को नहीं पता क्यों गैलक्सी है भी या नहीं पर उसकी कोई जानकारी जैसे वो कितनी दूर मौजूद है कितने लाइट एर की दूरी पर है और वे डिनर पार्टी में यूही बोल पड़ेंगे क्या आपको गैलेक्सी जी 65 के बारे में पता है लोग इसी तरह से स्मार्ट लगने लगें हर दिन बिना यादों के आपका तर्क किसी काम का नहीं है इसलिए हम हर वक्त नई यादे कठे करते रहते हैं क्योंकि बिना यादों के आप दूसरे लोगों के सामने बेवकूफ नजर आएंगे पर ग्यान का एक और आयाम भी है जिसे चित्त कहते हैं उसमें यादें बिल्कुल नहीं होती, उसमें याद का नामुनिशान नहीं होता, ये शुद्ध बुद्धी है यादों का क्या मतलब है? आपकी सभी सीमाएं आपकी यादें निर्धारित करती है आप कहते हैं ये मेरा देश है, कैसे? आपने अपनी याद में ये बसा रखा है आप कहेंगे ये मेरा शरीर है इस शरीर का ढाचा और बनावट सिर्फ इसलिए है क्योंकि वैसी यादें इसमें बसी हुई है हाँ या न? आप मेरी बात समझ रहें? अभी ये इंसानी रूप ले रहा है हम इसमें जो भी खाना डालते हैं वो इसी इनसानी रूप में बदल जाता है क्योंकि इसमें एक तरह की याद है ये कभी हाथी नहीं बनने वाला आप कोशिश करके देख सकते हैं लोग कोशिश करते भी हैं पर नहीं हो पाता क्योंकि हमारी यादों की एक बनावट होती है और एक सीमा होती है किसी भी तरह की सीमा के बारे में आपके विचार सिर्फ आपमें बसी यादों से ही तै होते हैं लेकिन आपमें एक ऐसी बुद्धी है जहां कोई यादे नहीं होती अगर आप उस बुद्धी को छू लें, तो अपनी सीमाय बढ़ाने की ये चाहत गायब हो जाएगी, क्योंकि आपको ब्रहमांड तक अनियंतरित पहुँच मिल गई है योग में, योगियों के पास इसे व्यक्त करने का शरार्ती तरीका है वे कहते हैं कि अगर आप अपने चित को छू लें, तो भगवान आपके गुलाम बन जाएंगे ये इसे कहने का शरार्ती तरीका है अपने का शरार्ती तरीका शरार्ती तरीका है